नमस्कार, JK Media देखने वाले सभी दर्शकों का मैं स्वागत करता हूं और सभी को मेरी तरफ से राम राम। चाहे कोरोना की को लेकर हम हर अपडेट आपको दे रहे हैं, जिसके अंदर आज का एक दुखद समाचार था कि 25 लोगों की मृत्यु हो गई। वहीं एक बड़ा इम्पोर्टेंट जानकारी आपके साथ मैं लेकर इस, इस टाइम कनेक्ट हुआ हूं, ताकि आपको JK Media के माध्यम से ये पता चले कि अभी तक कितने लोगों को वैक्सीन लग चुकी है, क्योंकि अभी तक ये जानकारी आप तक हमने नहीं पहुंचाई थी और हम इस पूरी जानकारी को को पूरा का पूरा एनालाइज कर रहे थे, पूरा इकट्ठा कर रहे थे इसकी पूरा डेटा, और सरकार ने भी हमें जो डेटा प्रोवाइड किया है कि आखिरकार हमारे Jammu Kashmir की जो 20 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 10 जम्मू की और 10 कश्मीर की, उनके हिसाब से कितना वैक्सीन अभी तक लोगों को लग चुकी हैं और हर दिन कितनी कितनी वैक्सीन लगती है, जैसे कि आज कितनी वैक्सीन लगी, इसकी भी मैं आपको जानकारी दूंगा। चलिए पहले ना हम आज की बात करते हैं और हम बात करते हैं जम्मू डिवीज़न की। पहले जो पहला डोज जिन लोगों को लगा है वो आज जम्मू डिस्ट्रिक्ट के अंदर 147 लोगों को लगा, और जो दूसरा डोज जिन लोगों को लगा है आज जम्मू डिस्ट्रिक्ट में वो लगा है 617 लोगों को, 617। उधमपुर में आज 22 लोगों को पहला डोज लगा और दूसरा डोज लगा दो सौ पैंसठ के करीब लोगों को। राजौरी में 8 लोगों को आज पहला डोज लगा और 148 दूसरा जो डोज था कोरोना वैक्सीन का। कठुआ में आज जिनको फर्स्ट डोज लगा है वो है 18 लोग, और जो सेकंड जिनको आज डोज मिली है इसका कोरोना वैक्सीन की कठुआ में वो है 71। पुंछ में आज का जो है फर्स्ट डोज के लोग 4 हैं और पुंछ में सेकंड डोज के 32 हैं। रामबन में 5 हैं फर्स्ट डोज के, 80 हैं सेकंड डोज के, 13 है किश्तवाड़ में फर्स्ट डोज के और 69 है किश्तवाड़ में सेकंड डोज जिनको लगी है। रियासी में जिनको फर्स्ट डोज आज इंजेक्शन की लगी है वो 54 हैं और रियासी में जिनको सेकंड डोज लगी है वो है 85। सांबा में जिनको फर्स्ट डोज लगी है वो है 14 और सांबा में जिनको सेकंड डोज लगी है वो है 1565। अब हम बात करते हैं जो कश्मीर के अंदर जो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हैं, 10 डिस्ट्रिक्ट, उनकी बात। पहले हम बात करेंगे अनंतनाग की। अनंतनाग में जो फर्स्ट डोज जिनको लगा है, जिनको फर्स्ट डोज लगा है आज वो 11 लोग हैं और जिनको सेकंड डोज लगा है वो 165 हैं। कुलगाम में 7 लोगों को फर्स्ट डोज दिया गया है और 240 लोगों को जो है जिनको सेकंड डोज का इंजेक्शन भी लगा है। शोपियां में आज 2 लोगों को फर्स्ट डोज का इंजेक्शन मिला लगा है, वो बड़ा कम नंबर है, यहाँ के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को देखना चाहिए। और 96 जो हैं जिनको सेकंड डोज। श्रीनगर में 350 लोगों को फर्स्ट डोज लगा है, सेकंड डोज फाइव फाइव सिक्सटी।
बड़गाम में तीन लोगों को, बड़ा कम नंबर है, और 240 के करीब सेकंड डोज, बारामूला में 16 और जिनको सेकंड डोज लग रहा है वो 409 है। कुपवाड़ा में 31 जिनको फर्स्ट डोज लगा है, सेकंड डोज 235। बांडीपुरा में फर्स्ट डोज वाला कोई भी शख्स नहीं है जिनको आज लगा, और सेकंड डोज जिसको आज लगी है वो 74। गांदरबल में 55 लोगों को पहली डोज और 97 जो है सेकंड डोज लगी है। सिटीज़न जो कि 45 ईयर्स से अबव हैं जिनको आज वैक्सीन लगी है, कश्मीर डिवीज़न के अंदर छियालीस हज़ार छः सौ अठतीस हैं और जम्मू के अंदर छिहत्तर हज़ार एक सौ तरतालीस हैं। इसके अलावा जिनको जो अभी तक टोटल जो परसेंटेज है, अगर हम कश्मीर की बात करें तो 45.50% लोगों को डोज लग चुकी है और जम्मू के अंदर 46.93 लोगों को अभी तक जो है डोज लग चुकी है। ये अभी तक का अप्रॉक्सीमेट डाटा है, जो डाटा हर दिन चेंज होगा, जिस तरह से डोज लोगों को इंजेक्शन्स लगते रहेंगे। ये एक बड़ी अच्छी बात है कि लोग और ख़ास करके जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, जो डीसी हैं अलग अलग ज़िलों के, वो अपने लोगों को प्रेरित कर रहे हैं इंजेक्शन लगवाने के लिए और लोग भी इंजेक्शन लगवा रहे हैं। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में इंजेक्शन लगवाएं जो कोरोना वैक्सीन है, ताकि हम लोग जो हैं कोरोना के जो अधिक प्रभाव है उससे बच सकें। क्योंकि मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना और कोरोना वैक्सीन लेना, ये मूल मंत्र हैं। इन सबको आप पालन करें। और Jammu Kashmir के अंदर जिस तरह से कोरोना की वैक्सीन ली जा रही है और सभी को जो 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 डाटा हमारे पास सरकार की तरफ से आया है, वो डाटा मैंने आपको बताया कि रोज़ाना कितने इंजेक्शन्स जो हैं लोगों को लग रहे हैं, चाहे वो फर्स्ट डोज़ के हों या जिनको सेकंड डोज़ ली है जिन्होंने, और साथ में टोटल अभी कितनी परसेंटेज लोगों की जो है जो अभी तक कोरोना वैक्सीन ले चुके हैं। तो ये एक, एक इन्फॉर्मेशन है जो सरकार की तरफ से दी जाती है और हम आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि आप तक ये भी इन्फॉर्मेशन हम पहुंचा चुके हैं कि हॉस्पिटल में बेड्स की क्या कैपेसिटी है, वैक्सीन की क्या किस तरह से क्या स्टेटस है और कितने केसेस जो हैं कोरोना के आ रहे हैं। दुखद समाचार आज ये भी था कि 25 लोगों की मृत्यु हुई, जो हमने आपको कुछ देर पहले बताया। लेकिन ये इन्फॉर्मेशन आप सबके साथ शेयर करें कि वैक्सीन किस तरह से अलग अलग इलाकों में सभी लोगों को कहा जा रहा है कि वैक्सीन लगाइए। और मैं भी अपील करूंगा जिन लोगों ने अभी तक वैक्सीन नहीं लगाई है वो कम से कम वैक्सीन लगाएं ताकि इस कोरोना की महामारी से हम बाहर निकल सकें। देखते रहें JK media. आशीष कोहली, कैमरामैन अशोक चलोत्रा जी के साथ JK Media के लिए धन्यवाद। जय हिंद। आप सभी को मेरी तरफ से राम राम।